नमस्कार, मैं vikram singh। चलो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए ये क्लास, क्योंकि हम अब तो ये सोच रहे हैं कि भाई BHAUKAL Batch ऐसा हो कि जिसमें हम इधर-उधर की बातें नहीं, ओनली पढ़ाई की बात करें। और जैसा कि आप जानते हो आज BHAUKAL का डे 2 है, यानी कि सेकंड डे है, परंतु p block elements का आज पहला दिन होगा। p block elements में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है मैंने कल जीरो क्लासेस में समझा दिया था। किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी आपको और किन किन चीजों से आप एक बेहतर स्टडी कर पाएंगे इनऑर्गेनिक Chemistry को, इनके बारे में भी मैं कल की क्लास में यानी कि BHAUKAL Day 1 में बता दिया था आपको। आसान कैसे हो जाएगा पढ़ाई, अच्छे मार्क्स कैसे ला पाएंगे, इनके बारे में भी कल मैंने बताया था कि इनऑर्गेनिक Chemistry में आसान तरीके से नंबर लाने का तरीका क्या होगा, मार्क्स लाने का तरीका क्या होगा, या यूं कहें कि पढ़ने का तरीका क्या होगा, समझने का तरीका क्या होगा। क्योंकि याद रखना, किसी एक प्रश्न को याद करके, इस प्रश्न का उत्तर याद करके किसी एक ही प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे, लेकिन अगर किसी एक प्रश्न के किसी उत्तर को समझ गए तो आप उसी प्रश्न के बेस पर, उसी उत्तर के बेस पर आप कई प्रश्नों को हल कर पाएंगे। यह बहुत जरूरी होता है इन बातों को समझना और सीखना, तभी जाकर के एक बेहतर मार्क्स आती है। फिलहाल आज की क्लास होने वाली है आपका नाइट्रोजन परिवार एवं गुण। p block elements में हम सबसे पहले यही पढ़ेंगे आज की क्लास में, नाइट्रोजन परिवार के बारे में जानकारी लेंगे और उसके गुण देखेंगे। p block तत्व ये है आपका चैप्टर नंबर 7 से, ये इसका लेक्चर नंबर 1 है। इनऑर्गेनिक Chemistry समझना किस तरह समझा जाता है इसके बारे में भी हमें पता चल जाएगा। एक और बात बेटा, एक कुछ बच्चे बात कर रहे हैं तो मैं आपको कहूंगा सबको गुड इवनिंग और शांत हो जाइए, कॉपी और पेन लेकर के बैठ जाइए क्योंकि बहुत जरूरी है समझने के लिए। आपने अगर कॉपी और पेन लेकर के बैठे हो तो कुछ चीजें मैं यहां पर लिखूंगा, उसे भी नोट करने की कोशिश करिएगा, लिखिएगा। अगर नहीं लिख पा रहे हो, थोड़ा स्पीड हो जाए तो आप थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज जरूर कर लीजिए, जब तक पॉज नहीं करेंगे काम नहीं चलेगा। ठीक है, आज क्या होने वाला है, नाइट्रोजन परिवार। नाइट्रोजन परिवार कहां से है, आवर्त सारणी में देखिए, आप जानते हो ये, ये एस ब्लॉक एलिमेंट है इतना, पहला दूसरा, या डी ब्लॉक एलिमेंट्स है, यहां तक p block elements है। p block elements में तो देखो पहला दूसरा तीसरा, यानी तेरहवां चौदह पंद्रह, फिफ्टीन ग्रुप का एलिमेंट जो होता है वो होता है नाइट्रोजन परिवार, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ आते हैं।
कौन कौन से तत्व आते हैं आपको पता है? कौन कौन से तत्व आते हैं जिसको आपने याद किया होगा? नाना, पापा, असलम, सब बीमार। ये ऐसे याद किए होंगे आप लोग। और ये नाना, पापा, असलम, सब बीमार, नाना से हुआ एन, पापा से हुआ पी, असलम से हुआ S, A S, S B, सब बीमार से बी आई। इस तरह से आपने इनको याद कर लिया। इन तत्वों को ही पढ़ना है, इसके नीचे नहीं आना, सातवें आवर्त में नहीं आना है, वहां तक जाने की जरूरत नहीं है। हमारा जो कोर्स है वो अगर हमने ठीक से समझा तो आगे और एडवांस कर पाएंगे। अगर सिर्फ एडवांस में जा रहे हो तो कभी भी आप एडवांस को और एडवांस को अपने तरफ से डेवलप नहीं कर सकते। कभी भी किसी विज्ञान को समझना होता है तो उनके इतिहास को भी समझना पड़ता है, नहीं तो फिर हम इतिहास को छोड़ करके आज जो है उसी को हम आगे बढ़ेंगे तो हम आगे डेवलप नहीं कर पाएंगे। इसलिए हर चीजों को जानना बहुत जरूरी है कि वर्क कैसे करता है, काम कैसे करता है, वो चीज क्या है, इसके बारे में जानना जरूरी होता है। फिलहाल आज की क्लास स्टार्ट हो चुका है। हम पढ़ रहे हैं नाइट्रोजन परिवार। नाइट्रोजन परिवार में नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मिथ होते हैं। इनके परमाणु क्रमांक क्या होते हैं? चलिए साहब आपको बता दूं, परमाणु क्रमांक के लिए आप एक मैजिक नंबर को याद करिए। Magic number, number, magic number है इसमें आठ, अठारह, अठारह, बत्तीस। नाइट्रोजन परिवार में ये ग्रुप नंबर कितना है? Seven, sorry, fifth A group, या यूं कह सकते हैं फिफ्टींथ ग्रुप एलिमेंट है। Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, इनका परमाणु क्रमांक सात है। नीचे वाले तत्वों का परमाणु क्रमांक के लिए मैंने जो मैजिक नंबर दिया है इसका उपयोग करेंगे। नीचे का याद नहीं रहेगा, वो बार बार भूल जाएंगे, लेकिन ये मैजिक नंबर हमेशा याद रहेगा। आठ, आठ, अठारह, अठारह, बत्तीस का मैजिक नंबर होता है। एस ब्लॉक एलिमेंट में आठ, आठ, अठारह, अठारह, बत्तीस यूज करते हैं, और p block elements के लिए किसी भी वर्ग के तत्वों के लिए आठ, अठारह, अठारह, बत्तीस का यूज करते हैं। तो ये एक एग्जांपल करके और बता दूंगा मैं आपको। तो यहां पर आपने आठ जोड़ा, फिर कितना जोड़ेंगे, अठारह जोड़ेंगे, फिर कितना जोड़ेंगे, अठारह जोड़ेंगे, फिर कितना जोड़ेंगे, बत्तीस। आठ, अठारह, अठारह, बत्तीस मैजिक नंबर है। नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक आपको याद है, तो अब इसके नीचे वाले का कितना होगा, सात धन आठ, सात दूने चौदह, एक पंद्रह, इसका फास्फोरस का पंद्रह हो गया। ये आठ पांच तेरह का तीन और ये टू ट्वेंटी थ्री, कितना तीन थर्टी थ्री हो गया। फिर ये हो गया आठ तीन ग्यारह का एक और ये पांच फिफ्टी वन और ये हो गया एटी थ्री। इसका परमाणु क्रमांक पता चल गया है सात पंद्रह तैंतीस इक्यावन एटी थ्री। बस इस बात को याद रखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैंने एक बात समझ, आप लोगों को एक बात समझना है और एक बात मैं समझाऊंगा आपको कि अगर सिर्फ फिफ्टीन ग्रुप के एलिमेंट्स को अगर ठीक से समझ गए तो यार सिक्सटीन ग्रुप को भी समझ में जा, समझ जाओगे, 17 ग्रुप को भी बहुत हद तक समझ जाओगे, 18 ग्रुप को भी बहुत हद तक समझ जाओगे। तो क्या होता है, 15वें वर्ग के तत्वों को एक बार अच्छे से समझ लेते हैं, उनके गुणों को समझ लेते हैं, फिर इस आधार पर हम अगले की पढ़ाई करते समय सिर्फ अपवादों को देखेंगे और उन अपवादों के आधार पर हम बहुत सारी चीजों को आराम से समझ पाएंगे। तो चलिए, आप लोगों को बात समझ में आ रही होगी, तो चलिए हम बात करते हैं। जैसे मान लेते हैं बेटा, ये परमाणु क्रमांक वाली बात हुई, कई बच्चे पूछते हैं कि सर मेरे, मेरे को इसका याद हो गया लेकिन अगले का क्या करूं। वही मतलब है बेटा, जैसे मान लेते हैं ग्रुप नंबर, अ, 17 का है, सेवन ए या 17 का, तो कौन आता है? Halogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine. इसका जानते हो 9, बस वही जोड़ना है, 8 जोड़ोगे, आठ दूनी सोलह, एक सत्रह, फिर 18 जोड़ोगे, आठ दो, अ, सात दूनी चौदह, एक पंद्रह, पचपन, ऐसे ही। तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो 18 क्या, और ये लास्ट में एस्टेटाइन। अब इसका कितना होगा, एक में 55 कैसे लिख दिया मैंने, तो यहां पर कितना लिखूंगा, तो ये 35 हो गया। अब इसमें कितना, कितना जोड़ूंगा, 18 जोड़ूंगा, आठ पांच तेरह, और ये 4 हो गया 5, 53, तो कितना हुआ, ये हो गया 15 और ये 3, ठीक, और आठ, अ, तेरह और 13 का हो गया ये 3 और ये हो गया 5, और यहां पर कितना जोड़ूंगा 32, तो ये हो गया 5 और यहां हो गया 85। इस तरह से किसी भी वर्ग के तत्वों का परमाणु क्रमांक आप आराम से लिख सकते हो। तो एक को समझो ना पहले ठीक से, एक को समझो सबसे पहले। तो ये तो समझ में आ गया होगा कि परमाणु क्रमांक हम याद रख सकते हैं। तो 15वें वर्ग को हमको पढ़ना है आज, 15वें वर्ग के तत्वों में कौन-कौन से हैं, हमारा कोर्स क्या है और हमें कौन-कौन से वर्गों को पढ़ना है, इनके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। देखिए बेटा, p block elements में ग्रुप नंबर ये 13, 14, 15, 16, 17 और ये 18 वर्ग के तत्व आते हैं। इसके ऊपर हीलियम आता है, पर helium actually S block element है, अक्रिय गैस होने की वजह से इन अक्रिय गैसों के साथ शामिल किया गया है। हमने चूंकि अभी इसमें शामिल नहीं करे हैं, बाद में हम इसको जब एस ब्लॉक, जब हम अक्रिय गैसों को पढ़ाएंगे उस टाइम हम हीलियम को भी शामिल करके पढ़ेंगे। एक और बात समझो, इसका अगर हम पुराने विधि द्वारा, ये आईयूपीएसी में नंबरिंग है ना वर्ग का, समूह का, ये 13वां समूह है, 14, 15, 16, 17। अब ये हो गया समूह, ये हो गया पांचवा ए वर्ग, इसको पांचवा ए वर्ग कहेंगे, सॉरी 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 सॉरी, ये 13 है तो 3 ए वर्ग कहेंगे इसको ओल्ड सिस्टम से। और ये कौन सा नियम से हम कर रहे थे, आईयूपीएसी से।
आईयूपीएसी ने रिकमेंड किया है। आईयूपीएसी के अनुसार ये वर्ग जो होता है ये होता है, समूह होता है, तेरह चौदह पंद्रह सोलह एक दो तीन चार करके जो करते हैं ना, वो आईयूपीएसी का है, आधुनिक तरीका है। लेकिन पुराने तरीके में क्या करते थे, ये रोमन नंबर और ए और बी उपवर्गों में बांटा गया है। तो ये हुआ थर्ड ए, ये हो गया फोर्थ ए ग्रुप, ये फिफ्थ ए ग्रुप, ये सिक्स्थ ए ग्रुप, ये सेवन ए ग्रुप और ये है एट ए ग्रुप। इसको जीरो वर्ग भी कहा जाता है। अब हमारा जो कोर्स है ट्वेल्थ के कोर्स में यहां तक है, ये ट्वेल्थ का कोर्स आता है और इतना आएगा आपका इलेवेंथ का कोर्स। अब सवाल यह होता है बेटा कि हमारे कोर्स में हम p block elements पढ़ेंगे, तो p block elements का मतलब क्या है? वे तत्व जिनके अंतिम इलेक्ट्रॉन पी कक्षक में भरते हैं p block elements कहलाते हैं। वे तत्व जिनके अंतिम इलेक्ट्रॉन पी कक्षक में भरते हैं p block elements कहलाते हैं। अब इनमें जो भी तत्व आए हैं, इनमें जितने भी तत्व आए हैं उसमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब निकालोगे इन तत्वों का तो आखिरी में पी में भरेगा। पी में कितना इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं? छह तक, एक से लेकर के छह तक इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। तो जिन तत्वों का अंतिम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास P1 है वो ये वाला वर्ग है। तो पहला P1, P2, P3, P4, P5, P6। तो यहां पर है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास P1, P2, P3, P4, P5 and P6। तो ये है। पूरा लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं? N माइनस नहीं sir, N S two N P one two six, ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है p ब्लॉक तत्वों का। ये सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये होते हैं। और दूसरी बात, इस आधार पर अगर हम कहें n क्या चीज है, यहां पर n जो है ये है संयोजी कोश यानी कि वैलेंस सेल, अंतिम कोश, बाह्य कोश, इसे बाह्य कोश भी कहेंगे, या ये कह सकते हैं इसको आवर्त कह सकते हैं। आवर्त सारणी में आवर्त भी कहा जा सकता है इस जगह पर। तो ये इतने सारी चीजों को शो करता है। तब मैं अगर मैं 13 ग्रुप के एलिमेंट के लिए लिखूं तो क्या होगा, मैं सर डायरेक्ट बताता हूं। अगर मैं 15 ग्रुप के एलिमेंट को करूं, क्योंकि कोर्स में हमारा 15 ग्रुप है, 15 ग्रुप एलिमेंट्स के लिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, P1, P2, P3, P3 होगा तो मतलब होगा NS2 NP3, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। किसका? ये 15 ग्रुप एलिमेंट का। अब यहां पर जो n की वैल्यू है, n is equal to two, three, four, five, six, seven, तो इसका मतलब हुआ कि मैं अगर n का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करूं अंतिम कोश का, तो मुझे क्या मिलेगा, n का एन के अंतिम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या मिलेगा? एन की वैल्यू टू और यहां पर होगा two S, two S two, two P three. Phosphorus के लिए क्या मिलेगा? Three S two, three P three. Arsenic के लिए क्या मिलेगा? आर्सेनिक के लिए अंतिम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या मिलेगा? Four S two and four P three. ये बेटा ये एन की वैल्यू को दिखा रही है ना, एन, तो यहां पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में आपने देखा N S two N P three है इस वर्ग में आने वाले तत्वों का। ये यहां पर अगर इसको पूरा पूरी तरह लिखें तो क्या लिखेंगे? N S two N P three. बस एक छोटी सी बात है, इसके लिए क्या लिखोगे बताओ तो, चलो दिमाग लगाओ, इसका क्या होगा? N S two two P four. बस ऐसे छोटे छोटे चीजों को समझना है। तो P one, P two, P three, P four, P five, P six, बस इतना ही याद रखिए, कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, बस इस विज्ञान को एक बार समझना है, दोबारा भी वीडियो देखना होगा। कोई भी चीज अगर आपके दिमाग से फिसल जा रही है, आगे बढ़ पा रहे, बढ़ जा रहे हैं, तो उस जगह पे आपको रिवीजन करना होगा। जो भी चीज लिखा हुआ है उसको हर चीज को कॉपी में भरने की जरूरत नहीं है, बात समझने की जरूरत है। अगर मैं कहूं बस इतना ही लिख लो, इतने में काम चल जाएगा तो काफी है। हमें तो सिर्फ इस वर्ग के तत्वों के बारे में सोचना है, पंद्रहवें वर्ग के तत्वों के बारे में सोचना है। तो पंद्रहवें वर्ग के तत्वों के बारे में हमको क्या जानकारी मिली? ये पंद्रहवां वर्ग का तत्व है, हमको जानकारी मिली कि ये इसको हम लोग फिफ्थ ए ग्रुप भी कहते हैं, और हम जान कर, जान गए कि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P three होता है। टोटल इलेक्ट्रॉनों की संख्या पांच, देखो ग्रुप नंबर पांच, अंतिम कोश में पांच इलेक्ट्रॉन है। और इस तरह से हमें पता चला कि यहां पर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हुआ N S two N P three. S पे एक कक्षक होते हैं और पी में तीन कक्षक होते हैं। इसमें दो इलेक्ट्रॉन, इसमें एक, दो, तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब यहां पर एन की वैल्यू कितनी है? दो है, तीन है, चार है, पांच है, छह है। तब यहां अब इस बात को समझना होगा कि अंतिम कोश, अगर मैं नाइट्रोजन को लेके चल रहा हूं तो अंतिम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जैसे कि पता है two S two two P three होगा। अंतिम कोश में दो इलेक्ट्रॉन और ये यहां पर पी में तीन इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन होगा। संयोजकता आपको पता चल गया। संयोजकता निकालने का तरीका होता है अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन लिख देता हूं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, आप संयोजकता निकाल सकते हैं, बंध बनाने की क्षमता होती है। तब इस आधार पर आप क्या लिखोगे, संयोजकता इसकी कितनी होगी, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन ये एक दो तीन, तीन है। अब इसी बात को मैं आगे लेके चलता हूं तो कुछ बातों को समझेंगे। अगर मैं फास्फोरस को नीचे वाले तत्व तो फास्फोरस को लेके चलूं तो फास्फोरस में मुझे क्या मिलेगा, फास्फोरस के अंतिम कोश के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three S two three P three होगा, और आपको पता है तीसरे ऊर्जा स्तर में डी भी होता है, थ्री डी जीरो, एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं वहां पे। एस पूरा है भरा हुआ, पी अर्धपूरित है, तीन एक एक इलेक्ट्रॉन है, और डी खाली है। ये लीजिए, अभी सामान्य अवस्था में है, ग्राउंड स्टेट में, तब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हुआ ये, और संयोजकता क्या हुआ, संयोजकता हुआ। अच्छा, लेविस डॉट सिंबल निकालना चाहो तो लेविस डॉट सिंबल क्या होगा, युग्मित और तीन अयुग्मित, एक युग्मित है, तीन अयुग्मित है। इसमें क्या मिला बोलो, यहां पर ध्यान दीजिएगा, युग्मित तीन अयुग्मित, तो संयोजकता हो गया तीन। लेविस डॉट सिंबल में ये दो इलेक्ट्रॉन एक, एक युग्म है और तीन अलग अलग इलेक्ट्रॉन। अयुग्मित मतलब जो अलग अलग है, सिंगल है। डी कक्षक खाली है तो उत्तेजित अवस्था मिलेगा, मैं इसके आगे का यहां पर लिख रहा हूं, उत्तेजित अवस्था आएगा, उत्तेजित अवस्था, उत्तेजित अवस्था में उत्तेजित क्यों होगा, क्योंकि डी कक्षक खाली। अच्छा, दूसरे ऊर्जा स्तर में देखो बेटा, पहले ऊर्जा स्तर में केवल एस सबशेल होता है, लेकिन ये दूसरा सबशेल है आखिरी, तो उसमें दो है, दूसरे ऊर्जा स्तर में दो है, एस और पी होता है। तीसरे ऊर्जा स्तर में एस पी डी होता है, चौथे में एस पी डी एफ होता है। तो जब युग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, ध्यान देना, जब इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं ना तो वो इलेक्ट्रॉन उत्तेजित हो जाते हैं, कहां पे, खाली कक्षक में चले जाते हैं। तो यहां पर खाली कक्षक में जाने की संभावना है, कहां से, ये अयुग्मित है जबकि यहां पर युग्मित है, तो एस से इलेक्ट्रॉन चला गया एक उत्तेजित होकर के डी में, ये चला गया डी में, ये लीजिए, तो ये हो गया three S one, three P three और थ्री डी वन। संयोजकता क्या होगी, अब संयोजकता होगा पांच, इसकी संयोजकता पांच हो गई। लेविस डॉट सिंबल क्या होगा, सारे इलेक्ट्रॉन अलग अलग हो गए, सारे संयोजक इलेक्ट्रॉन अलग अलग हो गए, ये लीजिए, तो इस तरह से पांच जगह पे बंध बनेगा। तो ये आप देख रहे हो, यहां पे एक जरूरी बात देखना कि इसकी संयोजकता केवल तीन होगा, इसकी संयोजकता तीन और पांच होगा, इसकी भी संयोजकता तीन और पांच होगा, इसकी संयोजकता भी तीन और पांच, इसकी संयोजकता केवल तीन होगा। ये केवल तीन संयोजकता क्यों दर्शाता है जबकि डी कक्षक होता है अंतिम कोश में बिस्मथ का, ये चीज आगे जाकर के आप सीखने वाले हैं।
ये चीज आप आगे जाकर के सीखने वाले हैं, यानी कि अक्रिय युग्म प्रभाव शब्द आएगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट एक, अ, शब्द आएगा, इस शब्दों के बारे में हम बात करेंगे आगे जाकर के। इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या होता है इनके बारे में भी बात करेंगे। चलिए, ये क्लियर है आपका। तो हमने क्या-क्या देखा, इसके अंतिम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये है, बस इतनी ही बातें हमने देखा है और यही हमारा अलग-अलग एग्जाम्पल के लिए काम करता है। बेटा एक बात देखो, यहां पे आप हमेशा याद रखना कि आपको ऐसे बताया गया एक चीज कि भाई ये जो तत्व है, ये जो है इधर तिरछे चलोगे तो ये सभी उपधातु है, सिलिकॉन के नीचे, आर्सेनिक के नीचे, इस तरह से। तो जिस वर्ग में आप हो, पंद्रहवें वर्ग के तत्वों में, तो आप देख रहे हो ये ऊपर वाला दोनों अधातु है, ये दोनों उपधातु है और बिस्मथ धातु है। धातु अधातु उपधातु भी पता चल गया है। तो आगे जाकर के इनके बारे में भी बात करेंगे एक बार, आप समझने की कोशिश करिए बस, और कुछ नहीं। मैं चैट का ज्यादा जवाब नहीं दे रहा हूं, इसके पीछे कारण है कि जितना चैट का जवाब देते हैं उतना क्लास खराब होता है। चैट का जवाब मैं उनका देता हूं जो कमेंट बॉक्स में लिखते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी बातें लिखें, मैं उनको रीड करूंगा, उनके अनुसार आपको पढ़ाऊंगा। आपने कल जो बताया उसके अनुसार ये आज की क्लास चल रही कि p block elements में नाइट्रोजन वर्ग को समझाइए, तो मैं इसको आधार माना और आज की क्लास इसी तरह से चली। कल की क्लास में क्या आप इसके आगे पढ़ना चाहोगे, मैं बात करूंगा। बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे प्रश्न हैं जो पीछे लास्ट में लिखाऊंगा और उन प्रश्नों के आधार पर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे और उन्हीं के आधार पर आपकी क्लास होने वाली है रेगुलर। चलो ठीक है, ध्यान दीजिएगा। एक प्रश्न देखिए, इस वर्ग, इस चैप्टर, अ, मतलब इस पार्ट से एक प्रश्न इस तरह का कुछ आ सकता है, आता है। वो प्रश्न क्या है देखें। प्रश्न है कि वर्ग 15 के तत्वों के सामान्य गुणधर्मों को उनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ऑक्सीकरण संख्या, परमाण्विक आकार, आयनन एंथैल्पी यानी आयनन ऊर्जा और इलेक्ट्रॉन बंधुता के, अ, अ, विद्युत ऋणात्मकता के संदर्भ में विवेचना कीजिए। ये चार बातें कही गई है। तो मैं अगर, अगर अभी बा-, बात करूं इसको सॉल्व करने का, आंसर करने की कोशिश करूं, तो मैं एक बात तो तुरंत बोल सकता हूं। अभी आप सभी जानते हैं क्रू-, वर्ग 15 में कौन-कौन से तत्व आते हैं। 15 के तत्व बताओ, जल्दी से लिख लो, कौन-कौन से आते हैं। Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, A S B.
और बिस्मथ होते हैं। फिर इसके बाद हम इनके गुणों की बात करते हैं। गुण जिसमें हमारे पास बोला है गुणधर्मों के अंतर्गत इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात कहा। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या लिखोगे बोलो जल्दी से। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इसका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा N S two N P three होगा, इस तरह से ये। फिर बोला जा रहा है कि ऑक्सीकरण अवस्था में बताना है, परमाणविक आकार बताना है, आयनन एंथैल्पी बताना है, ऐसे करके आगे चलना है। तो मैं एक एक करके आगे बताते जा रहा हूं। इन चीजों को आप नोट भी करते जाइए मेरी क्लास से। कितने बच्चे हैं जो रेगुलर हमारी क्लास में <coughs> रहते हैं और आगे भी रहेंगे, क्योंकि आप हमेशा एक क्लास झांकने के लिए आते हो तो मुश्किल हो जाएगा समझना। अगर आज आए हैं तो रेगुलर बना रहिए। एक बात और है, आज आए हैं तो मैंने हर स्टूडेंट को कहा है कि यार एक काम करके रखो बेटा, वो है जीरो लेवल की क्लासेस को पढ़ के रखो। वो जीरो लेवल की क्लासेस कोई जीरो लेवल की क्लासेस नहीं है। जीरो लेवल कहने का मतलब है किसी चीज को समझने के लिए जिस क्लास की आवश्यकता है, जिस तरह के ट्रेनिंग की जरूरत है, Chemistry की ट्रेनिंग की जरूरत है, उस ट्रेनिंग को लेने के बाद ही आप क्लास में जा सकते हैं, तो बड़ा आसान हो जाता है समझना। तो वो है जीरो लेवल बेसिक Chemistry. हमने प्लेलिस्ट बनाए हैं, उस प्लेलिस्ट से पढ़ने की कोशिश करो। कुछ बच्चे सुन तो रहे हैं पर सुन, सुन ही नहीं रहे हैं, सुन तो रहे हैं पर सुन ही नहीं रहे हैं, सुन तो रहे हैं पर वो कर ही करेंगे नहीं। तो हमने क्या कहा, आपको याद होगा, ये काम करिए। मैं हर क्लास में बात बोलता हूं और हर क्लास में बोलता रहूंगा, क्योंकि जिनकी, जिनकी नॉलेज इस लेवल की नहीं होगी, जीरो लेवल की नहीं होगी, अगले लेवल पे कहां जा पाएंगे। ये बात मैंने देखा है इन सालों में। बहुत सारे गांवों में हमने सर्वे करते हैं, बहुत सारे स्कूलों में सर्वे करते हैं, बहुत सारे ट्यूशन सेंटर की तरफ भी सर्वे करते हैं। बच्चे को पढ़ाई तो हो जाती बहुत लेवल तक, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे हैं टीचर्स जो पढ़ा रहे हैं। क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? क्योंकि जो चीजें उनको पढ़ना चाहिए वो ना पढ़ करके वो पढ़ना शुरू कर देते हैं, जिससे उनको समझ में आना बंद हो जाता है। आप समझ रहे होंगे कि क्या जरूरी है। साइकिल चलाए नहीं, बाइक चलाए नहीं, कार चलाए नहीं, आप एरोप्लेन चलाने की ट्रेनिंग डायरेक्ट नहीं ले सकते हैं। तो ये एक क्या होता है, एक लेवल होता है, हर एक लेवल पे जाना। तो आपका जीरो लेवल यानी साइकिल चलाने की पहले ट्रेनिंग हो जानी चाहिए आपकी। चलिए साहब आगे बात करते हैं इन बातों की तरफ। नाइट्रोजन परिवार में कौन-कौन से तत्व आते हैं, नाइट्रोजन परिवार किनको बोलते हैं? नाइट्रोजन परिवार को एक नाम से जाना जाता है जिस शब्द का मतलब होता है निकोजन। निकोजन, निकोजन शब्द का मतलब क्या होता है देखें, निकोजन एक ग्रीक शब्द है जिसका मतलब होता है दम घोटने वाला। वायु में 20-21% ऑक्सीजन होता है। अगर इस ऑक्सीजन को हटा दिया जाए तो वायु में बचेगा नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन कम से कम 78% के आसपास होता है, तो नाइट्रोजन बचता है। तो आप समझ लो ऑक्सीजन अगर इस वायु से निकाल दिया जाए तो बिन ऑक्सीजन का हमारा, हम, हमारा दम घुटने लगेगा, या यूं कह सकते हैं कि हमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और ऑक्सीजन की कमी से जान जा सकती है, जान जा सकती है नहीं जाएगी। तो इस तरह से इसको कहा गया नाइट्रोजन को दम घोटने वाला, यानी कि निकोजन। तो इस वर्ग के तत्वों को निकोजन्स कहा जाता है, नाइट्रोजन परिवार कहा जाता है। एक शब्द और जान लीजिएगा, इसको कहा जाता है नाइट्रोजन परिवार, नाइट्रोजन फैमिली। कौन कौन से तत्व आते हैं हमने देख लिया है। अब इसकी प्राप्ति की बात करें तो 78% आयतन के अनुसार 78% वायुमंडल में नाइट्रोजन होता है। छोटी-छोटी बातों को आप अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि यहां पर समय लगाना जरूरी नहीं है, यहां पर थोड़ी-थोड़ी बातों को समझना जरूरी है। मैंने कहा वायुमंडल में 78%, लगभग 78% नाइट्रोजन होता है। दूसरी बातें याद रखिए, जीव जीव जंतुओं में नाइट्रोजन काफी महत्वपूर्ण होता है। उसके शरीर में जो पाई जाती है एमिनो एसिड्स, प्रोटीन, एंजाइम्स, आप क्या बोलते हैं, न्यूक्लिक एसिड, डीएनए, आरएनए, इन सारी चीजों में नाइट्रोजन आवश्यक है। मतलब अगर नाइट्रोजन नहीं होता तो शायद जीवन भी नहीं होता। इन ये भी बहुत ही आवश्यक है, नाइट्रोजन भी आवश्यक है हमारे जीवन के लिए, भी नहीं बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे शरीर में फास्फोरस, हमारे शरीर में हड्डियों में, दांतों में, मांसपेशियों में, मस्तिष्क तथा जो नर्वस सिस्टम है इनमें पाई जाती है। अंडे, फलियों आदि में फास्फोरस पाया जाता है। अब चौथी बातें हैं कि और दूसरे तत्व आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ एक विषैला होता है, लेकिन ये पृथ्वी पे बहुत ही कम मात्रा में पाई जाती है। चलिए साहब, ये हो गया नाइट्रोजन की प्राप्ति। आयनन एंथैल्पी, आयनन ऊर्जा, इसको हम एक शब्द से जानते हैं, आयनन ऊर्जा से भी जानते हैं। हाँ, मैं आपको वहां पर जो क्वेश्चन के बारे बताया गया है तो परमाणु आकार के बारे में थोड़ी जानकारी दे दूं कि किस तरह से इनके परमाणु आकार होते हैं। परमाणु आकार, एटॉमिक साइज, बेटा एक बात याद रखना कि वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर, पर तत्वों का परमाणु आकार बढ़ता है।
ये क्रमशः बढ़ता है, कोई ऐसा नहीं कि मतलब नाइट्रोजन का साइज से अगर फास्फोरस बड़ा है तो उसके बाद वाला आर्सेनिक का बड़ा, इसी क्रम में बढ़ता है, इसमें कम ज्यादा ऐसा नहीं होता, यानी कि रेगुलर एक बढ़ाव दिखता है, आकार का आकार बढ़ते हुए नजर आता है। मतलब यहां पर नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, आर्सेनिक है, एंटीमनी है और बिस्मुथ है, तो इनके परमाणु आकार क्रमशः बढ़ते जाता है। इसका कारण क्या है ये मैं आपके सामने बता दूं, सिर्फ कारण ध्यान रखिएगा। जब नीचे की ओर आते हो ना परमाणु में, तो परमाणु में कोशों की संख्या में वृद्धि होती है। ऐसे जैसे ऊपर वाला जो तत्व है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन में दो कोश हैं, परमाणु क्रमांक सात दो पांच, तो इसमें दो कोश है। पहले कोश में नाइट्रोजन का नाभिक हुआ, इसमें दो इलेक्ट्रॉन, फिर ये पांच इलेक्ट्रॉन, ये पांच इलेक्ट्रॉन। अगर मैं फास्फोरस में जाता हूं तो फास्फोरस का परमाणु क्रमांक पंद्रह होता है, दो आठ पांच, तो आप देखोगे ये उसका नाभिक है, ये दो इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन। अब बताओ इस जगह पे क्या हुआ, कोश की संख्या बढ़ेगी और इस तरह से कोशों की संख्या के बढ़ने की वजह से इनके तुलना में इसका आकार बड़ा होगा। इसी तरह से कारण है ये कि वर्ग में ऊपर से मतलब ऊपर से मतलब नाइट्रोजन से बिस्मुथ तरफ की तरफ जाते हैं, से नीचे की ओर जाते हैं, नीचे की ओर जाने पर कोशों की संख्या में में वृद्धि के साथ वृद्धि के कारण लिख देता हूं, वृद्धि के कारण कारण परमाणु आकार बढ़ता है। दूसरा भी कारण मैं दे देता हूं। देख रहे हैं कि जब नया कोश आता है, हमेशा नया कोश कहां पे आएगा? अगर जैसे आर्सेनिक आया तो आर्सेनिक में दो आठ फिर अठारह आएगा, फिर बाहर में पांच इलेक्ट्रॉन आएगा। तो इसका सीधा सा मतलब यह होता है कि अंतिम कोश और नाभिक के बीच में एक नया, उसके अंदर साइड में नया एक कोश आता है, उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है। यह क्या करता है? परिरक्षण प्रभाव डालता है, यानी नाभिक से आने वाले आकर्षण बल को अंतिम कोश के इलेक्ट्रॉन पर पड़ने नहीं देता है।
ये परिरक्षण शब्द अगर ना समझ में आया हो तो थोड़ी देर के लिए आप मुझे मैसेज कर दो, तो मैं आपको ये समझा देता हूं। थोड़ा सा रुक जाइए, बस इसको लिखने दीजिए। परमाणु आकार बढ़ता है। दूसरा है परिरक्षण प्रभाव में वृद्धि के कारण परमाणु आकार बढ़ता है। पहला शब्द हुआ कोशों की संख्या में वृद्धि के कारण, दूसरा शब्द हुआ परिरक्षण प्रभाव में वृद्धि के कारण। कोशों में वृद्धि तो दिख ही रहा है, परिरक्षण प्रभाव में वृद्धि के कारण ये कैसे? ये परिरक्षण प्रभाव क्या है मैं जरा यहां पर समझाता हूं, ध्यान से सुनिए। कुछ बच्चों ने लिखा कि सर समझा दीजिए, तो मैं आपको समझा देता हूं। जब आप चैट करते हैं ना बेटा तो हम देख लेते हैं नाम। आ, बहुत सारे बच्चे बोलो सर नाम बोलो नाम बोलो। बेटा उस दिन आपका नाम बोला जाएगा, सारी दुनिया बोलेंगे जिस दिन आप बेहतर काम करके आएंगे। हमेशा याद रखना, रेडियो में बहुत लोग अपना नाम भेजते हैं, उनका नाम आता है और वो गाने सुनाते हैं। लोगों को ये एक बड़ा अलग तरह की फीलिंग होती है कि मेरा नाम आ रहा है, लोग मेरा नाम जान रहे हैं। एक्चुअली आपको कोई नहीं जान रहा है, आपके जैसा नाम तो हजारों लोगों का है, लाखों लोगों का है। मेरे जैसा तो हजारों लोगों का है, पर मेरे जैसा मैं हूं या मैं ही हूं मेरे जैसा, मेरे नाम के साथ मेरे मैं ही जुड़ा हूं, ऐसा करने के लिए आपको बहुत मेहनत करना पड़ता है। वो करोगे, एक दिन रिजल्ट अच्छा आएगा, आपका नाम आएगा, बिल्कुल वो शो करूंगा मैं आपका नाम कि मेरे स्टूडेंट ने रिजल्ट भेजा है बेहतरीन। इसलिए कहते हैं कि BHAUKAL Batch बहुत ही जबरदस्त बैच है जिसके साथ आप जुड़ करके एक बेहतर रिजल्ट दे सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते जाते हैं और बात करते जाते हैं। यहां पर बात कर रहे थे हम परिरक्षण प्रभाव, यहीं पे बता देता हूं। इसको शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं, इसको स्क्रीनिंग इफेक्ट कहते हैं, इसको पर्दा प्रभाव भी कह सकते हैं। देखिए बेटा, ये नाभिक है और ये कई ऊर्जा स्तर हैं। अंतिम कोश का, अंतिम कोश में जो इलेक्ट्रॉन है उस पर यह नाभिक आकर्षण बल डालती है, ठीक है। नाभिक का आकर्षण बल आता है जिसकी वजह से अंदर की ओर आता है।
आंतरिक कोशों में इनमें इलेक्ट्रॉन अगर भरने लगा, आंतरिक कोशों में इलेक्ट्रॉन भरने लगा तो क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन इस नाभिक से आने वाले आकर्षण बल को इस तक पहुँचने नहीं देता है। कुछ ऐसा समझो ना, एक लोहे की गोली मैंने यहां पर लटका दी है, यहां पर मैंने एक चुंबक रखे हैं स्टैंड में और एक गोले को, लोहे की गोली को लटका दिया है, ठीक है। इसके, इन दोनों के बीच में मैं एक लोहे की गोली रखता हूं तो क्या होगा, अब देखो क्या होगा। इसके बीच जैसे लोहे की गोली रखता हूं तो इसका आकर्षण इस लोहे पर ज्यादा पड़ेगा, सो ये अपने आकर्षण को पूरा कर लेता है और इस पर इसका आकर्षण कम हो जाएगा और ये गोली जो थोड़ा सा आकर्षित थी वो थोड़ा दूर चला जाएगा। और, और गोली रख देता हूं बीच में दो चार और, तो ये और भी कम हो जाएगा आकर्षण और थोड़ा दूर चला जाएगा। आकर्षण बल, नाभिक से आने वाला आकर्षण बल को आंतरिक कोशों में भरे हुए इलेक्ट्रॉन रोक देता है या कम कर देता है। इस प्रभाव को हम कहते हैं परिरक्षण प्रभाव। तो आंतरिक, तो मैं इसको परिभाषित करते हुए लिखता हूं यहां पे, तो समझ में आई बातें। यहां पे आंतरिक कोशों में जब इलेक्ट्रॉन भरने लगता है तो तब इस प्रभाव को, तो इसके कारण लगने वाले नाभिकीय आकर्षण कम हो जाती है, इसी को हम परिरक्षण प्रभाव कहते हैं। तो मैं लिखूंगा आंतरिक कोशों में इलेक्ट्रॉन भरने पर नाभिक का, का बाह्यकोश के, के इलेक्ट्रॉन आंतरिक कोशों में इलेक्ट्रॉन भरने पर नाभिक का बाह्यकोश के इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला आकर्षण बल कम हो जाता है। इसे परिरक्षण प्रभाव या शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं। बस इतनी कहानी है इसकी। तो परिरक्षण प्रभाव के बढ़ने की वजह से क्या हुआ, परमाणु आकार बढ़ने लगा। तो दो रीजन हुआ, नीचे की ओर जाने पर परमाणु आकार का क्या होना, बड़ा होना, दो कारण काम कर रहा है। एक कारण काम कर रहा है, एक कारण काम कर रहा है कोशों में वृद्धि, कोश अधिक होती जाती है, बढ़ती जाती है, कोशों की संख्या में वृद्धि। और दूसरा है कोशों की संख्या में वृद्धि हो रही है, लेकिन आंतरिक कोशों में नया कोश आने पर इलेक्ट्रॉन आंतरिक कोशों में भरते जा रहा है, जिसकी वजह से परिरक्षण प्रभाव बढ़ जाती है, जिसके कारण आकार जो है वो बड़ा होने लगता है, क्योंकि नाभिक का आकर्षण कम हुआ तो इलेक्ट्रॉन की दूरी बढ़ जाएगी। चुंबक ने उस गोले के लोहे को, मतलब लोहे के गोले को आकर्षित करके रखा है, थोड़ा नजदीक है, बीच में हमने इलेक्ट्रॉन रखा, दूरी बढ़ गई, यानी इससे आने वाला आकर्षण बल इस पर कम पड़ने लगा। यह है परिरक्षण प्रभाव। आयनन ऊर्जा, आयनन ऊर्जा का मतलब बहुत सारे बच्चों को पता होगा, वो ये किसी परमाणु के, के बाह्य कोश से, कोश से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, के लिए आवश्यक ऊर्जा, यानी लगने वाली ऊर्जा, ऊर्जा आयनन ऊर्जा कहलाती है। आप इसे दर्शाते हो आई ई से या दर्शाते हो डेल्टा आई ई से एच या डेल्टा आई एच से, ऐसे भी लिखते हैं कुछ लोग। ये लीजिए, ये भी एक तरीका है लिखने का। बेटा इस बात का ध्यान रखें कि हम कहां से निकाल रहे हैं इलेक्ट्रॉन, बाहरी कोश से निकाल रहे हैं, बाह्य कोश से निकाल रहे हैं। नाभिक के जितना नजदीक रहेगा ये इलेक्ट्रॉन, उतना ही उन पर आकर्षण होगा। चुंबक और लोहा जितना नजदीक रहता है एक दूसरे को ज्यादा आकर्षित करती है, दूरियां बढ़ती हैं, आकर्षण कम हो जाता है। नजदीक रहेगा उस लोहे को दूर करने में हमें ज्यादा ऊर्जा लगेगी, दूर रहेगा आकर्षण कम लग रहा है, आसानी से हम उनको दूर कर सकते हैं।
वही बात नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच की है। नाभिक और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के जितने नजदीक रहेगी उतना ही ज्यादा आकर्षण होगा। उस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए ज्यादा ऊर्जा लगेगी, लेकिन दूर रहने पर आकर्षण कम है, इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए कम ऊर्जा लगेगा। तो समझ लो अब क्या हुआ, परमाणु छोटा है तो आयनन ऊर्जा अधिक लगेगा क्योंकि नजदीक आ गई अंतिम कोश का इलेक्ट्रॉन। परमाणु बड़ा है, आकर्षण बल कम लगा है, आसानी से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, कम आयनन ऊर्जा लगेगा। तो हम देखें आयनन ऊर्जा व्युत्क्रमानुपाती परमाणुविक त्रिज्या, परमाणुविक त्रिज्या, या लिख सकते हैं आयनन ऊर्जा व्युत्क्रमानुपाती परमाणु आकार। परमाणु आकार जितना बड़ा होगा उतना ही कम आयनन ऊर्जा लगेगा। और दूसरी बात, आयनन ऊर्जा को आई ई से लिख सकता हूं ना, तो आयनन ऊर्जा परिरक्षण प्रभाव, परिरक्षण प्रभाव बढ़ेगा तो क्या होगा, नाभिक से अंतिम कोश के बीच लगने वाला आकर्षण कम हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाएगा, आकार बड़ा हो गया। परिरक्षण प्रभाव बढ़ने पर आकार बड़ा हुआ, तो परिरक्षण प्रभाव का ही प्रभाव पड़ा कि हम कह सकते हैं परिरक्षण प्रभाव बढ़ेगा तो आयनन ऊर्जा घटेगा। ये दो बातों को आप ध्यान रख सकते हैं, एक ये और एक ये। इस कारण से हमें यह समझ में आता है, हम जानते हैं कि आकार का क्या प्रभाव, आकार बढ़ते गया तो आयनन ऊर्जा का क्या प्रभाव पड़ा। आयनन ऊर्जा, आयनन ऊर्जा इस तरह से छोटा है नाइट्रोजन तो आयनन ऊर्जा इसका अधिक होगा, फिर फास्फोरस का कम होगा, आर्सेनिक का और कम होगा, बिस्मथ का सॉरी एंटीमनी का और कम होगा और बिस्मथ का और भी आयनन ऊर्जा कम होगा। एक छोटी सी बात है जो हमें जानना था। ऐसे ही बहुत सारी चीजें हैं, ये मैंने आपको दिया कि देखिए जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो आयनन ऊर्जा आई ई का मान जो है ये नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के फास्फोरस में गए, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth जाते गए, आयनन ऊर्जा कम होते गया। देख लें, इसका कारण मैंने अभी बता दिया पूरी का बातें। पर आवरण प्रभाव यानी परिरक्षण प्रभाव बढ़ता है नीचे जाने पर, तो इस कारण से आयनन ऊर्जा कम होती जाती है। दूसरा है आकार, परमाणु आकार, नाभिकीय आकर्षण कम होते जाता है परमाणु आकार बढ़ने की वजह से, इसलिए उसका आयनन ऊर्जा कम होती है। पूरा लिखा हुआ भी दे दिया मैंने, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। तो ये आप बिल्कुल समझ गए होंगे इन बातों को। विद्युत ऋणात्मकता, ये शब्द पे ध्यान देंगे। किसी परमाणु के द्वारा के द्वारा अपनी ओर इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने की क्षमता की क्षमता या एक ताकत कह सकते हो, जो जितनी आसानी से, जितनी ताकत से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ आकर्षित करेगा उसकी विद्युत ऋणात्मकता अधिक मानी जाएगी। करने की क्षमता विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है, ई एन कहलाती है। मैं ई एन से दर्शा रहा हूं ना, ई एन कहलाती है, विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है। इस आधार पर ई एन का प्रभाव क्या पड़ा आकार पर, यह भी आकार पर व्युत्क्रम क्रम है, यानी जितना छोटा होगा उसकी परमाणु आकार, जितना परमाणु आकार बड़ा होगा ई एन कम होगा, जितना छोटा होगा उतना ज्यादा होगा। तो ई एन का प्रभाव क्या हुआ, नाइट्रोजन का ई एन अधिक है यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, फास्फोरस का कम, आर्सेनिक का और कम, एंटीमनी का और कम और बिस्मिथ का और कम। ये कुछ जानकारी जो मिली है, इन्हीं जानकारियों को हम ग्रुप नंबर 16 में, 17 में, 18 में भी लागू कर सकते हैं। तो जो भी बातें आज पढ़ाया गया है, अगला कदम हमारा नेक्स्ट क्लास में होने वाला है। सो आप समझिए कि जो जो बातें आपको बताया गया आज, उनको आप अच्छे से समझिए, पढ़िए, रिवीजन कीजिए और हाँ, जीरो लेवल बेसिक Chemistry जरूर करिए। एक और बात बोलना चाहूंगा, ये सारे नोट्स प्राप्त करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल विक्रम हैप vikram sir sir हैप Chemistry Telegram channel join करिए या Doubtnut ऐप में जाइए, वहां पर आपको मिलेगा हमारा ये नोट्स। और Doubtnut का टेलीग्राम चैनल है, उनको भी आप ज्वाइन कर लीजिए। तो आपके पास काफ़ी ऑप्शन है, ये दो और, तो इस तरह से आपके पास ऑप्शन है, इन चीज़ों को प्राप्त कर सकते हैं। और हाँ, पढ़ाई में व्यवधान हानिकारक होता है, इसलिए हमने आज के क्लास में हमने कम लोगों के चैट देखे, चैट को रिप्लाई किया। लेकिन हाँ, चैट रिप्लाई तब किया जाता है जब हम समझा दें और उसके बाद आपको बात समझ में ना आए। हमें पढ़ाने का मौका दीजिए, हमें समझाने का मौका दीजिए, फिर फाइनल में डाउट आएगा। अगर आपने पढ़ा ही नहीं है, समझा ही नहीं है, सीखा ही नहीं है, तो डाउट तो आएगा ही आएगा। मेरी क्लास को अगर आपने सही तरह से पढ़ा होगा, सही तरह समझा होगा, सही तरह से देखते होंगे रेगुलर, तो यार मेरी क्लास के बाद डाउट नहीं आते हैं। मैंने इतनी कोशिश किया, इतनी पढ़ाया, इस तरह पढ़ाया, लेकिन कॉपी में लिखोगे नहीं, अपनी तरफ से प्रैक्टिस नहीं करोगे, अपनी तरफ से घर में जाके थोड़े प्रयास नहीं करोगे तो होगा। और यार यही पढ़ाई बेटा, यही पढ़ाई, यही पढ़ाई जो आप प्रैक्टिस करते हो, जो मेहनत करते हो, दिन रात शिक्षक के साथ बैठे रहने से भी नहीं पढ़ाई होता है। शिक्षक ने पढ़ाया, उसके बाद आप अपनी तरफ से जब तक नहीं पढ़ोगे आप बेहतर रिजल्ट की बात नहीं सोच सकते, क्योंकि आपके दिमाग में जाएगा ही नहीं कोई बात है। आपकी तरफ से प्रयास बहुत जरूरी है। कल मिलेंगे इसी टाइम, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।